अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हम भी अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक ठाक। तो काफ़ी दिनों के बाद मैं हो गई हूँ हाजिर आप लोगों के लिए। काफ़ी दिनों से व्लॉग नहीं डाल सकी थी, तो आज हिम्मत करके मैंने व्लॉग डाल ही दिया। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। तो ये है जी दोपहर का टाइम, तो यहाँ पे मैंने बनाई थी fruit chat, तो बस यहाँ पे हम वही इंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे देखें जी, सबसे पहले मेरा ड्रेस देख लें और फिर मैं आपको बताती हूँ कि ये मैं किस लिए निकाल के बैठी हुई हूँ। तो मुझे जाना है जी एक birthday party पे, तो अचानक से ही प्लान बना जाने का, इसी वजह से तो मैंने सोचा थोड़ी बहुत वीडियो शीडियो बना लूँ। तो ये मैंने पहन के रेडी भी हो गई और ये मुझे गिफ्ट मिला था ड्रेस। और देखिए पहन के मैं कितनी सोनी लग रही हूँ। और यहाँ पे हम आ गए हैं मार्केट, क्योंकि birthday पे जाना था तो फिर गिफ्ट तो लेना था, तो इसी वजह से यहाँ पे मैंने सोचा आप लोगों को थोड़ी बहुत झलकियाँ वलकियाँ दिखा दूँ मार्केट की। तो ये हम birthday वाले सेक्शन में ही आए हुए थे। और यहाँ पे देखिए जी, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ जो हमने गिफ्ट्स लिए थे। तो ये हमने एरोप्लेन लिया था जो कि रिमोट वाला है, तो चला के तो मैं देख नहीं सकती थी, तो अंदाजे से ही ले लिया था। और इसके अलावा ये देखें जी, प्यारा सा पैरेट जो कि ट्री के ऊपर बैठा हुआ है, तो ये भी चलता है। ये भी मैं चला के नहीं देख सकी क्योंकि ये अलाउ नहीं होता वहाँ पे चलाना। तो कलरफुल सा ये देखिए कितना प्यारा सा पैरेट है। तो ये हमने ये वाले गिफ्ट्स लिए हैं birthday बॉय के लिए। और मैं इन गिफ्ट्स को पैक भी नहीं करवा सकी क्योंकि हमने एंड टाइम पे लिए थे ये गिफ्ट्स, तो बस मैं इसको शॉपर में डाल लूँगी। तो बस अब हम जाने की तैयारी करते हैं और बाकी काम भी कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं अपने जूते शूते डाल रही हूँ और मैंने ये गोल्डन कलर का ही जूता डाला था, इसके साथ जो मैच हो रहा था। तो ये बस मैं अब आप लोगों को शोखियाँ मारते हुए दिखा रही हूँ, फुल ड्रेस और अपना शूज़। और बस अब हम रास्ते में ही हैं और मैंने थोड़ी सी वीडियो यहाँ पे भी बना ली कि आप लोगों को दिखा दूँ बाहर का व्यू भी, रात के टाइम दुबई का व्यू अच्छा सा। और बस अब हम यहाँ पे पहुँचने वाले हैं उनके घर। और ये है जी प्यारा सा क्यूट सा birthday बॉय जो कि बहुत इंजॉय भी कर रहा था, लेकिन बाद में इसको लग गई चोट और फिर बस मूड बन गया। और अक्सर बच्चों के साथ birthday वाले दिन ही इस तरह से होता है, या तबीयत ख़राब हो जाती है या फिर इस तरह से चोट वगैरह लग जाती है या बच्चों का मूड ख़राब होता है। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ आपको खाना, जो कि हमने पहले मैक्रोनी खाई और उसके बाद फिर प्रॉपर जो खाना था उसमें मटन का सालन भी और बीफ का सालन, शामी, रायता और पुलाव, जो कि बहुत ही मज़े का था। सारा खाना ही बहुत मज़े का था।
और खाना एंजॉय करने के बाद ये मैंने सोचा थोड़ी सी आपको डेकोरेशन की वीडियो ही दिखा दूं कि कितनी मेहनत की हुई है उन्होंने। तो घर पे ही की हुई थी डेकोरेशन, तो मतलब खुद ही की है, लेकिन बहुत प्यारी सी डेकोरेशन की हुई थी। बहुत प्यारा लग रहा था रूम यहाँ पे। और birthday बॉय का नाम भी लिखा हुआ है रोहान। और यहाँ पे हम आ, शादी की वीडियो एंजॉय कर रहे थे। और यहाँ पे देखें जी बहुत प्यारा सा केक भी आ गया है birthday का, और बाकी जो चीज़ें होती हैं कैप्स और प्लेट्स वगैरह वो भी आ गई हैं। और केक तो बहुत ही मज़े का भी था और वैसे देखने में भी देखें कितना प्यारा और यम्मी यम्मी सा लग रहा है केक। और यहाँ पे देखिए जी birthday बॉय आ गया है चोट लगवाने के बाद। और फिर यहाँ पे इसके तमाशे शुरू हो गए थे और ज़िदें शुरू हो गई थी। और यहाँ पे देखिएगा आप कि केक को कट करने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी इसके साथ। ना तो इसको कैप पहननी थी और ना ही मूड था कोई केक काटने का। और यहाँ पे देखें जी बाकी इसके बहन भाई भी हैं जो कि बहुत क्यूट क्यूट से हैं और ये भी आ गए हैं। और बस अब birthday हो रही है स्टार्ट। और यहाँ पे देखिए जी काफ़ी मेहनतों और मुशक्क़तों के बाद हो गई है birthday कंप्लीट और केक कटिंग हो ही गया है आखिरकार। और यहाँ पे जी केक खिलाया जा रहा है birthday बॉय को और उसको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। और यहाँ पे ये है रूम का हाल birthday होने के बाद, और ऐसा ही होता है, इसी तरह का हाल होता है। और ये तो फिर बाद में सफाइयाँ होंगी तो पता चलेगा। और यहीं पे ही मेरा व्लॉग होता है ख़त्म। I hope आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा और बहुत इंजॉय किया होगा birthday vlog. तो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।